जय माता दी मित्रों, हमारे YouTube चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सभी लोग? आशा करता हूँ आप सभी लोग अच्छे होंगे। माता रानी आप सभी पर कृपा करे, आप सभी पर अपना आशीर्वाद बनाए रखे। मित्रों, कुछ लोगों का ये प्रश्न है कि जब वो साधना कर रहे होते हैं, जब वो किसी मंत्र का जप कर रहे होते हैं, या वो किसी stotra का पाठ कर रहे होते हैं, या कोई chalisa पढ़ रहे होते हैं, या अपने भगवान की, अपने इष्ट की पूजा आराधना कर रहे होते हैं, माँ भगवती की सेवा कर रहे होते हैं, तो उनके साथ में कुछ चीज़ें होने लगती हैं, उनको कुछ शारीरिक अनुभव होने लगते हैं, जैसे कि उनके हाथ कांपने शुरू हो जाते हैं, या फिर या फिर उनको उनका उल्टी जैसा मन होने लगता है, उनको उनका शरीर भारी भारी होने लगता है, सिर भारी भारी होने लगता है, चक्कर जैसे महसूस होने लगते हैं, और खेलने का मन करता है कि जैसे हम खूब खेलें खूब खेलें और खेलते ही चले जाएं, इस तरीके का मन करता है। इसके साथ में उनको कुछ ऐसा अपने आज्ञा चक्र पे यहाँ पर खिंचाव महसूस होता है बहुत ज़्यादा, और कई बार तो ऐसे लगता है कि जैसे थोड़ी देर के लिए चेतना ही गायब हो गई बिल्कुल। इस तरीके से चीज़ें लोगों के साथ में होती हैं। लोगों को उबासियाँ बहुत ज़्यादा आने लगती हैं और लोगों को छींक बहुत ज़्यादा आने लगती है, और लोगों को मतलब ऐसा फील होता है कि जैसे पूरा शरीर टूटा टूटा है, पूरे शरीर पर कोई बैठा हुआ है, कोई चीज़ आकर के बैठ गई है हमारे सिर पे, हमारे पैर पे, हमारे हाथ में, और हाथ कांपने लगते हैं बहुत ज़्यादा। ठीक है, हाथ वाइब्रेट होते हैं, शरीर वाइब्रेट होने लगता है, और शरीर में एक बिजली सी दौड़ने लगती है, जैसे कि कोई शक्ति घूम रही है शरीर के अंदर। तो इन सब चीज़ों, ये सब चीज़ें क्यों होती हैं और इनका क्या मतलब होता है? देखिए मित्रों, जब हम कोई पूजा करने लगते हैं, हम कोई साधना कर रहे होते हैं, या फिर हम किसी मंत्र का जप कर रहे होते हैं, तो धीरे धीरे क्या होता है कि जिस चीज़ को हम कर रहे होते हैं वो चीज़ें सिद्ध होने लगती है। ठीक है, एग्ज़ाम्पल के एग्ज़ाम्पल के तौर पे बताता हूँ कि जैसे कोई एक स्टूडेंट है, वो रोज़ मैथमेटिक्स का अभ्यास करता है, मैथमेटिक्स की प्रैक्टिस करता है, रोज़ वो उसी एक्सरसाइज को बार-बार दोहराता रहता है, तो वो एक्सरसाइज उस स्टूडेंट को इतनी हद तक सिद्ध हो जाती है, मतलब कि वो उस चीज़ में परफेक्ट होने लगता है, परफेक्ट हो जाता है। इसी प्रकार से जब कोई साधक, कोई भक्त, कोई ओझा सोखा या कोई भक्त होते हैं, जो हम जैसे हम जो भी कर रहे होते हैं, chalisa कर रहे होते हैं या कोई स्तोत्र पढ़ रहे होते हैं या मंत्र का जप कर रहे होते हैं, तो वो चीज़ भी हमारी सिद्ध होना शुरू हो जाती है। और जो भगवान होते हैं, माँ भगवती आदि शक्ति होती हैं, देवी देवता होते हैं, उनका जो शाब्दिक स्वरूप होता है वही ये chalisa होती है, वही ये स्तोत्र होते हैं, वही ये मंत्र होते हैं। देवी देवताओं का शाब्दिक स्वरूप आप इनको कह सकते हो। तो जब वो शाब्दिक स्वरूप सिद्ध होने लगता है तो देवी देवता भी हमें सिद्ध होने लगते हैं, क्योंकि हम chalisa के माध्यम माध्यम से उनकी स्तुति करते हैं, ठीक है, chalisa के माध्यम से उनका आवाहन करते हैं, उनको पुकारते हैं, उनके सामने अपनी परेशानी रखते हैं, उनके चरित्र का और उन्होंने युद्ध में जो युद्ध में जो उन्होंने प्रदर्शन किया है उसका बखान करते हैं, उनका गुणगान करते हैं, तो वो चीज़ हमें सिद्ध होना शुरू हो जाती है। तो उसी सिद्धि का, उसी शक्ति का ये प्रभाव हमारे शरीर पे पड़ना शुरू होता है कि जो हमारे साथ में ये सारी चीज़ें होती हैं। और इसमें आपको घबराने वाली कोई बात नहीं है, ये अच्छी चीज़ें होती हैं, ये गुड साइन है, ये एक अच्छा sanket है कि जो आपके इष्ट देव हैं वो आपके ऊपर कृपा कर रहे हैं, उनकी शक्ति आपके शरीर में प्रवेश कर रही है और उस शक्ति से आपके समस्त कार्य सिद्ध होने शुरू हो जाएंगे। ठीक है, अगर आपके साथ में ये चीज़ें हो रही हैं या होती हैं या आगे होंगी तो आपको बिल्कुल भी घबराना नहीं है, बहुत ही अच्छी चीज़ें हैं। बल्कि अगर आपके साथ में ये चीज़ें हो रही हैं, इन चीज़ों को आपको किसी को बताना भी नहीं है। ठीक है, अपने घर में अपने परिवार को छोड़ करके बाहर के किसी भी व्यक्ति को अगर आप ये चीज़ें बताओगे तो आपके साथ में ये चीज़ें होनी बंद हो जाएंगी, क्योंकि ये सारी शक्तियों का, ये शक्तियों का असर होता है। तो आप इन चीज़ों को गुप्त रखो तो ज़्यादा बेहतर है। ये चीज़ें सिर्फ़ और सिर्फ अपने guru को बताई जाती हैं या फिर अपने फैमिली मेम्बर्स को, और अगर हो सके तो फैमिली मेम्बर्स को भी ना बताई जाएं। ठीक है, जहाँ तक जितना ज़्यादा आप इन चीज़ों को गुप्त रूप से करोगे, ये चीज़ें उतनी ही ज़्यादा परिपक्व होंगी और आपसे संपर्क साधने की कोशिश करेंगी। जब आपकी ये चीज़ें सिद्ध होना शुरू हो जाएंगी तो कुछ समय के बाद में क्या होगा कि शक्तियाँ आपसे संपर्क करना शुरू कर देंगी और आपके शरीर में देवी देवताओं की सवारी आने लगेगी। अगर आप सवारी नहीं चाहते, देखिए शक्तियाँ कृपा करती हैं तो कुछ लोगों को सवारी मिल जाती है, कुछ लोगों को साक्षात रूप से कृपा कर देती हैं। अगर आपको सवारी नहीं चाहिए तो आप देवी देवताओं से कह सकते हैं, अपने इष्ट से कह सकते हैं कि हे भगवान, हमें आपकी सवारी नहीं चाहिए, आप प्रत्यक्ष रूप में आकर के हमारा मार्गदर्शन करें, हमसे संपर्क करें। तो फिर देखना वो प्रत्यक्ष रूप से आपके ऊपर कृपा करना शुरू कर देंगे, क्योंकि जैसा आप शक्तियों को चलाओगे शक्तियाँ वैसी ही चलती हैं। आप उनको जिस स्वरूप में धारण करोगे वो उस स्वरूप में धारण हो जाती हैं। जिस प्रकार से जो कुम्हार होता है वो मिट्टी को जिस स्वरूप में ढालता है वो मिट्टी उसी स्वरूप में ढल जाती है और वैसा ही बर्तन आपको प्राप्त होता है। इसी प्रकार से आप शक्तियों को जैसे स्वरूप में लोगे, शक्तियाँ उसी स्वरूप में आपके ऊपर, आपके सामने आनी शुरू हो जाती हैं। ठीक है, तो आपको बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेनी, बिल्कुल भी घबराना नहीं है। अगर आपके साथ में चीज़ें घटित हो रही हैं तो ये अच्छी चीज़ें हैं और आपके ऊपर देवी देवताओं की कृपा है, ठीक है। बस आपको अपने आप को रोकना नहीं है। अगर आपके शरीर में शक्ति प्रवेश कर रही है तो प्रवेश करने दो, आपका खेलने का मन कर रहा है तो खेलो, आपका जैसा मन हो रहा है उसको होने दो, उसको घटित होने दो उस चीज़ को, ठीक है। ये आपकी चेतना का वो स्तर है जहाँ पर आपको जहाँ पर आपको दिव्य दृष्टि प्राप्त हो जाएगी, जहाँ पर आपको साक्षात्कार हो जाएगा। बस जो चीज़ हो रही है उसको होने दो, उसको रोको मत, उसको टोको मत, उसको बोलो मत कि मुझे क्या हो रहा है, ठीक है। कई बार लोगों को थोड़ी सी भी, थोड़ा सा भी शक्तियों का शक्तियों का आगमन होता है या थोड़ा सा भी उनको शक्तियों का अभाव, लोग घबरा जाते हैं। लोग सीधा बोल लेते हैं, हे भगवान ये क्या हो रहा है मेरे साथ, मुझे तो ठीक कर दो, मुझे ऐसा कर दो, मुझे वैसा कर दो। तो ये चीज़ें आपको नहीं करनी। आपके साथ में जो कुछ भी हो रहा है, अगर आपको ज़्यादा परेशानी हो रही, ज़्यादा आपकी तबीयत ख़राब हो जाती, तबीयत भी ख़राब हो जाती लोगों की, ठीक है, तो आपको घबराना नहीं है। लोग को उल्टियाँ शुरू हो जाती हैं, लोग बीमार पड़ जाते हैं, लोगों को बुखार आ जाता है, लोगों की हालत बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाती है, उठने की हिम्मत नहीं होती बिस्तर से। तो आपको डरना नहीं है, बस अपने भगवान से, अपने इष्ट के प्रति अपने आप को समर्पित कर देना है कि मैं आपका हूँ, आपको मेरे साथ में जो जैसा करना है आप जानो, आपका काम जाने, ठीक है। बस इस तरीके से आपको अपनी अपनी कृपा, भगवान की कृपा बनाए रखनी है अपने ऊपर और गुप्त रखना इन चीज़ों को, ठीक है मित्रों। तो आशा करता हूँ जो जानकारी मैंने आपको दी है, जो बात मैंने आपको समझाई है, आपको समझ में आई होगी। और अगर मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगती है, पसंद आती है, तो वीडियो को लाइक ज़रूर किया करो, वीडियो को शेयर ज़रूर किया करो और चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करना अगर आप पहली बार मेरी वीडियो देख रहे हो। अगर कर रखा है तो बहुत अच्छी बात है। माता रानी आपका मंगल करे, आपका भला करे, आपका कल्याण करे। जय माता रानी की।